सर, ये जो कोरोना वायरस की बीमारी फैल रही है बुरी तरह से, इसकी वजह से जो लोगों की नौकरियाँ जा रही हैं, धंधे ठप हो रहे हैं बुरी तरह से।
हाँ।
जैसे कि मैं देख रहा हूँ कि मेरा गांव पिपलीवाल है, मैं अपने गांव का सरपंच हूँ। मेरे गांव में बहुत सारे लड़के जो घर आके बैठे हुए हैं, तो जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम लोगों को आ रही है, इसके साथ हम किस तरह से डील कर सकते हैं?
हाँ। हाँ। वेरी संजय जी, ये आपका क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। कोरोना वायरस के बाद ऐसा बोल रहे हैं कि फाइनेंशियल सुनामी आएगी, बहुत सारे न्यूज़ चैनल कवर कर रहे हैं, नौकरियां चली जाएंगी, बिजनेसेस बिल्कुल ठप हो जाएंगे और ज़्यादा ठप हो जाएंगे। इस सिचुएशन को कैसे डील करें? मैं अगले पाँच मिनट बोलूँगा, कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ सीक्रेट शेयर करूँगा, कुछ ऐसे तथ्य शेयर करूँगा जो आपका हो सकता है दिमाग खोल कर रख दे। दो चीज़ें होती हैं हमारी ज़िंदगी में, एक होता है हमारा, मैं एक डेमोन्स्ट्रेशन देता हूँ, उससे समझ में आएगा आपको। फाइनेंस चाहिए आपको, पैसा चाहिए आपको, किस लिए चाहिए उससे शुरू कर रहा हूँ।
जी।
मान लीजिए आपको प्यास लग रही है और आप प्यासे हैं दो से तीन दिन से, बहुत दो तीन दिन से प्यासे हैं। अब आपको किस चीज़ की ज़रूरत महसूस हो रही है?
पानी की।
पानी की ज़रूरत? आर you sure पानी की ज़रूरत महसूस हो रही है या इसके अलावा कुछ और चाहिए?
या बिल्कुल नहीं, पानी चाहिए।
चार दिन से प्यासे हो, चलो लो प्यास बुझाओ।
प्यास बुझाने के लिए पानी ही चाहिए बस। ये तो खाली है।
हाँ तो प्यास बुझाने में क्या दिक्कत है?
खाली गिलास से कैसे प्यास बुझेगी?
ये ये ग्लास है स्टील का, है ना, इससे प्यास बुझा लोगे?
जी। नहीं बुझेगी, पानी नहीं है, नहीं बुझेगी।
नहीं बुझेगी, पक्का नहीं बुझेगी। चलो आपको इससे बढ़िया वाला, इससे महंगे वाला ग्लास देता हूँ, इससे ज़्यादा कीमती, पैसों के हिसाब से कीमती ग्लास में देता हूँ, इससे पियो।
जी।
ये तो तांबे का ग्लास है, महंगा ग्लास है, ये खाली है।
ये भी खाली है।
अब आप इमेजिन कर लो इसकी जगह अब ये सोने का ग्लास है,
तो है तो खाली,
सोने का है। अरे पर ग्लास तो सोने का यार।
तो प्यास थोड़ी बुझेगी सोने से।
प्या ये समझ में आ गया आपको मेरी बात, है ना? समझ में आ गई मेरी बात? प्यास का बर्तन से कोई लेना देना नहीं है। आपको पानी पीना है, चाहे वो मिट्टी का बर्तन हो, चाहे वो स्टील का बर्तन हो या सोने का बर्तन, कोई फर्क नहीं पड़ता। प्यास बुझाने के लिए पानी चाहिए, पेट की भूख मिटाने के लिए खाना चाहिए, बर्तन नहीं चाहिए।
पानी चाहिए, खाना चाहिए।
बर्तन सपोर्टिंग है। मतलब कहने का ये है कि नेचर, जो हमारी धरती है, हमारा पेट और प्यास बुझाने के लिए सफिशिएंट मटेरियल है। पर अब आपके मन में आ जाए कि मुझे तो सोने के ग्लास से प्यास बुझानी है, तो फंस गई ना गाड़ी। तो financial crisis किन लोगों को आएगा, मेरी बात समझ में आ रही है? अरे तुम बोलोगे यार मुझे तो चाहिए कि एक बड़ी वाली गाड़ी चाहिए, तो crisis में हो। तुम बोलोगे मुझे एक बड़ा आलीशान घर बनाना है, तो तुम crisis में हो। तुम बोलोगे मुझे ना लड़की की शादी जो है ना बड़े धूमधाम से करनी है, तो आप crisis में हो। आपके पेट की प्यास बुझाने का सफिशिएंट मटेरियल है इस धरती पर, पर आपके मन की, मन की भूख मिटाने का कोई हिसाब किताब नहीं है।
कोरोना से आपको कुछ समझ में आ रहा है, मेरी बात समझ में आ रही है? सो, जो crisis आएगा किन के लिए आएगा? जिनके मन की प्यास वो वैसे भी नहीं बुझने वाली, समझना आप। जैसे अभी मैं कल बात कर रहा था, मेरे विलेजर है एक फ्रेंड, उससे मेरी बात हो रही थी, उसका सर बड़ा टेंशन हो रही है, बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगी, financial crisis आ जाएगा। मैं तुझे कैसे crisis आएगा ये बता। मैंने पूछा तुम्हारे पास ज़मीन है? उसने कहा है। गेहूं पे खेती कर लेते हो? उसने कहा हाँ खेती कर लेता हूँ मैं। तो मैंने कहा आ जाता है, चलो उसमें कुछ सब्जियां भी लगाते हो? उसने बोला हाँ मैं लगाता हूँ। तो सब्जियां भी घर की आ जाती हैं फोर्टी परसेंट। तो मैंने पूछा तुम्हारे घर में और क्या है? उसने बोला हमारे घर में भैंस है, तो भैंस से दूध भी आ रहा है, उससे मक्खन भी आ रहा है, उससे दही दही भी आ रही है, उससे घी भी आ रहा है, उससे लस्सी रायता जो बनाना बना लो। सो पेट की प्यास बुझाने का सफिशिएंट मटेरियल है उस लड़के के पास जो विलेज में रह रहा है, और वो इंडिपेंडेंट है, मतलब उसे कहीं बाहर के रिसोर्सेज की ज़रूरत नहीं है। सो कोरोना ने जो सबसे बड़ा लेसन ह्यूमैनिटी को दिया है वो बोला है सेल्फ इंडिपेंडेंट बनो, जो कि हमारे विलेजेस ऑलरेडी हैं, बाहर से किसी चीज़ के मंगाने की ज़रूरत नहीं है।
नहीं
संजय जी प्रॉब्लम पता है किसे आएगी? प्रॉब्लम आएगी जो लोग मान लो लोन लेके बैठे हुए हैं, ऐसे लोग जिनके मन की प्यास बहुत ज़्यादा है ना, वो लोग आज की डेट में फंसे हुए हैं। होम लोन ले रखा है, कार लोन ले रखा है, यहाँ तक कि टीवी फ्रिज भी लोन पे ले रखा है, उन लोगों को प्रॉब्लम आएगी। मैं अपनी कई वीडियोस में समझा समझा के थक गया यार, लोन का मतलब है हिंदी में लोना। तो जिन लोगों ने मेरी उन वीडियोस को फॉलो किया, वैसे मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी है money के ऊपर, उनको देखना शुरू कीजिएगा एक एक करके। लोन के ऊपर मना किया था मैंने, ले रखा है तो आज पछताएंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? कुछ लोग कहते हैं कि हमें शादी पे जो है करोड़ों रुपए लगाने हैं, हिंदुस्तानी एक माइंडसेट है, पर कोरोना से एक लेसन हुआ, पिछले एक महीने में शादियां नहीं हुई। मैं जानता हूँ मेरे परिवार में दो लोगों की शादी हुई है और बिल्कुल फैमिली के लोग गए, मिनिमम खर्चे पे शादी करके ले आए। तो शादियां बिना खर्चे के, कम खर्चे के भी हो सकती हैं, है ना।
हो सकती है।
लाइफ को सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत है आज की डेट में, मतलब नेचर के बीच में रहने की ज़रूरत है। जो लोग तो इस फॉर्मूले को फॉलो कर लेंगे, जो सिर्फ अपने पेट की भूख के ऊपर ध्यान देंगे, नेचर के पास जाएंगे, सिंपल लिविंग में जाएंगे, उनके लिए कोई crisis नहीं है। जिन लोगों के मन की प्यास है वो लोग ऑलरेडी crisis में आ चुके हैं। मेरी बात समझ में आ रही है? सो की मैसेजेस क्या हैं? मैंने अपनी वीडियो में एक में बताया था, इन्वेस्टमेंट शेयर्स पे मत करो। अब आज की डेट में पूरा शेयर मार्केट गिरा हुआ है, आगे के लिए ध्यान रखो, आपके पास कम से कम भी छः महीने का बैंक बैलेंस होना चाहिए, फाइनेंशियल सिक्योरिटी बोलते हैं। मान लीजिए आपका खर्चा है बीस हज़ार का, तो आपके बैंक में अगर छः महीने का पैसा पड़ा है तो आपको टेंशन नहीं है आज की डेट में। फॉर एग्जांपल मैं वैसे मैंने अगले पचास साल का कोटा रखा हुआ है अपने पास, मुझे कोई टेंशन नहीं है पैसे को लेके। लॉकडाउन को मैं मैं विलेज में आ गया, मैं मॉर्निंग वॉक कर रहा हूँ, मैं नेचर को एंजॉय कर रहा हूँ, मुझे किसी तरीके की टेंशन नहीं है क्योंकि मैंने अपने आप को ऑलरेडी फाइनेंशियल सिक्योर कर रखा है। पर अब आपको लेसन मिल गया है कि यार कम से कम छः महीने दो साल का फंड अपने बैंक में रखो, कभी भी कोई प्रॉब्लम आ सकती है। तो ये लेसन हो गया। दूसरा, कारें कोई लग्जरी कारों के चक्कर में पड़ने की जरूरत नहीं है, सिंपल कार जिससे आपका काम चल सकता है, सेकेंड हैंड भी हो सकती है, उन्हीं कारों पे जाओ। होम ज़रूरी नहीं है शहरों में बनाने करोड़ों रुपए के, विलेजेस में आप छोटी जगह लेके, सस्ती जगह लेके धीरे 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 दस पंद्रह लाख में, पाँच लाख में भी विलेज में घर बना सकते हैं। तो ये लेसन है अब आपके लिए। सो नेचर में रहो, सिंपल लिविंग में रहो, लोन मत लो, मन की इच्छाएं इन पे कंट्रोल करो। ये जो चीज़ें फॉलो करेंगे लोग उनको कोई crisis नहीं है। जो लोग मन के सहारे चलेंगे उनकी लाइफ में crisis ऑलरेडी शुरू हो चुका है और वो डिप्रेशन में जाएंगे, वो टेंशन में जाएंगे। जो लोग लाइफ सिंप्लीफाइड रखेंगे मेरी तरह, वो लोग एंजॉय करेंगे। वैसे ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाई है, आपको अगर ये की मैसेजेस समझ में आए हैं अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, सो that वो जो स्ट्रेस चल रही है उनके मन में फाइनेंस को लेके, बिजनेस को लेके, जॉब को लेके, थोड़ा रिड्यूस हो जाए और एक अच्छा जीवन बिता सकें कोरोना जैसी प्रॉब्लम के अंदर भी। ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you very much.